ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 अगस्त सौंबार की रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मी नराशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख लेकर अपनी दिन चरिया में और भेतर सुधार लाने की कोशिस करेंगे जिसमें आप सफल भी होंगे और इस तरह की कोशिस से लोगों के साथ सम्बंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और सम्मान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उपलब्दियों का निर्माण कर रहा है जो की भविश्य में आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेबंद साबित होंगी दोस्तो अपनी योजनाओं को शुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच न मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने पृतिवाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिन्चरिया वे कारे प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आपसी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आएगा साथ ही किसी परिवारिक व्यक्ति की किसी भेतरीन उपलब्दी पर घर में आज जसन का माहूल भी होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सैयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविद्यो में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दूरी बना कर रखें वे आपको आपके लक्षे से भटका सकते हैं और किसी प्रिकार का आर्थिक लुकसान और मान हानी की भी आज संभाव ना है वे ध्यारती अपनी प इसलिए बजट बना कर चलना जरूरी है कभी कभी आपका एहम और क्रोध पूर्ण श्वयभाव परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रिकार का विचार विमर्ष करने से उच आग जातों में कोई दिक्कत आज आ सकती है परन्तु जरासी भी समझदारी और समझ बूज से काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक पत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समझदारी से आप काम लें तो भैतर होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइट कैसे रहने वाली हैं दोस्तों परिवार के साथ मनोरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित हो अपसी संबंदों में काफी मधूरत आएगी पती-पत्नी के संबंद खुशनुमा रहेंगे सौपिंग और मोज बस्ती में आज समय व्यतित होगा प्रेम संबंदों को भी परिवारिक स्विकरती प्राप्त होगी व्यवशाय और परिवार दोनों जगहें तानमेल बना रह जिससे बहतरिन वातावरन रहेगा घर की छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजर अंदाज करें इससे संबंदों में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तों बात कर लेते हैं जब कवेवेशाय केरियर कैसा रहने वाला ह दोस्तों पार्टनर्शिप संबंदित कारों में लाबदाएक आज प्रिस्तितियां बन रही हैं कारे को विश्तरित करने संबंदित योजने भी आज बनेंगी नोकरी पेश वेक्तियों के कामकाज आज ज़्यादा रहेंगे प्रतिष्ट लोगों से अपने संपरकों को और अधिक मजबूत करें उनके द्वारा आपके वेवशाएं में नए ओर्डर और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं सरकारी सेवारत वेक्तियों के ऊपर अतिरिक्त कारे भार रहेगा आप अपनी योग गिता वे काबलियत द्वारा अपने प्रतिष्ठान में कुछ बदल से संतुष्ट रहेंगे वेवसाएक गतिविद्यों को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं दोस्तों नौकरी में आप अपने काम के प्रति किसी भी प्रकार की लापरबाई ना वरति वेवसाएक गतिविद्यों में सुधार आएगा करमचारियों के प्रति आपकी उदारता वे उत्तम वहवार उनकी कारे छमता को और भी अधिक बढ़ाएगा दोस्तों साथी साथ कारे छित्र में आप सभी गतिविद्यों को सुचारों रूप से नियंतरित अपनी कर प्रणाली दूसरों के सामने जाहिर ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है नोकरी पेशा वेक्तियों की उनके उच्चित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है इसलिए आप सैयमित दिन चरिया रखे इसके लिए दोस जाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद मंदिर जाएं और भगवान शिव को आप दूध और मिश्री अवश्य चड़ाएं और साती स करने मात्र से ही भगवान शिव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपकी समस्त मनों कामने भगवान शिव क्या सिर्वास से अवस्य ही पूर्ण सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै बोलेना तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद